हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं aonetuition। तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hs 1st year यानी कि class 11 की important question answers को। आज की वीडियो में हम लोग हमारी फोर्थ यूनिट जिसका नाम है my impression of assam, इसके important question answers को देखेंगे। वीडियो को पूरा देखना, आप लोगों को मैं इस चैप्टर से रिलेटेड सारे ही क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस आज कर दूंगा। बाकी सारे चैप्टर्स के वीडियो ऑलरेडी हम लोगों ने बना रखा है, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जाके चैनल पे चेकआउट करना, ठीक है। तो चलिए फटाफट देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखो हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, what does Verrier Elwin have to say to the hilly people of assam, यानी कि एल्विन क्या कहना चाहते थे हिली पीपल ऑफ assam को। तो देखो मिस्टर ये एल्विन यानी कि वेरियर एल्विन ये कहना चाहते थे assam के हिली पीपल को कि वो उन्हें अशेम्ड नहीं होना चाहिए, यानी कि उन्हें शर्म नहीं आना चाहिए अपने पुराने कल्चर को लेके। ये बहुत नोबल और ब्यूटीफुल थिंग है। यहाँ पे बताया गया है कि so it should be not thrown away, यानी कि इसे हम लोग को हमारे जो पुराने कल्चर है उसको हम लोग को फेंकना नहीं चाहिए। वो ये बताते हैं कि यूरोप में जो ना लोगों ने अपने कल्चर को भुला दिया था, उसे पीछे छोड़ दिया था, फेंक दिया था, लेकिन अब उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि वो कितने अच्छे थे और उन्हें अब वो लोग रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how do East African and Indians differ in their attitude to animals, यानी कि जो ईस्ट अफ्रीकन के लोग हैं और इंडियंस लोग हैं उनका एटीट्यूड एनिमल के प्रति कैसे अलग है। तो सबसे पहला तो जो ईस्ट अफ्रीकन के लोग हैं उनके ट्रेडिशंस क्या है, उनके ट्रेडिशन ऐसे है जैसे कि हर कोई ऑपरेट करता है, यानी कि एक साथ काम करता है ताकि कोई भी एक सेंचुरी हो या फिर फॉरेस्ट हो उसको सक्सेस बनाने में जो ना वो सबको ही लग जाते हैं। बहुत सारे पैसे खर्चे किए गए हैं सेंचुरीज के पीछे। No one would dream to या फिर ऑफ पोचिंग, तो कोई भी जो है ना वो शिकार करने के बारे में नहीं सोचता है। तो इससे रिजल्ट क्या होता है, बहुत वंडरफुल रिजल्ट आता है। और जब हम लोग घूमने निकले जंगल में या फिर सेंचुरीज में तो हम लोग हंड्रेड्स ऑफ जिराफ्स हमें देखने को मिलेंगे, जैबरास मिलेंगे, ऑस्ट्रिच मिलेंगे, वाइल्ड एनिमल मिलेंगे, लायंस मिलेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगे। और यहाँ पे ईस्ट अफ्रीका में इंसान जानवरों के दुश्मन नहीं है, लेकिन जो राइटर ये कहते हैं कि ये सब सारी चीज़ें जो है ना वो इंडिया में देखने को नहीं मिलता है। एनिमल्स जो है वो assam में सेफ नहीं है, unlike those animals in Kenya. Kenya में एनिमल सेफ है लेकिन यहाँ पे सेफ नहीं है। They do not appear so readily here. The public in assam are also not much concern about the future of animals, यानी कि assam के जो लोग हैं वो एनिमल्स के फ्यूचर्स को लेके बिल्कुल भी चिंतित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, what did Elwin notice about our attitudes towards the wild animals. तो एल्विन जो है वो लोगों के एटीट्यूड्स के बारे में क्या देखते हैं, है ना, तो एटीट्यूड्स के बारे में तो यहाँ पे ये बताया गया कि Elwin notice that we do not have friendly attitude towards wild animals unlike the people of East Africa. जैसे कि ऊपर वाले क्वेश्चन में हम लोगों ने डिस्कस किया कि हमारा जो एटीट्यूड है वो उतना फ्रेंडली नहीं है जितना कि ईस्ट अफ्रीकन लोगों के एटीट्यूड्स में है कि वो लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है एनिमल्स के साथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, why did the author Verrier Elwin say that he was an unconventional visitor? उन्हें ऐसा क्यों कहना पड़ा कि जो एल्विन है वो एक अनकन्वेंशनल विजिटर है? देखो रीज़न क्या है इसका, सिंपल सा है कि ऑथर जो है ना वो सिर्फ 4 महीना बिताते हैं असम में और असम के बारे में उनको सब पता है, लेकिन जब तक, जबकि वो 30 ईयर्स से इंडिया में है, लेकिन वो इंडिया के बारे में बहुत कम जानते हैं। Next question, what was it that excited the narrator after the arrival in Assam? यानी कि ऐसा कौन सा चीज़ है जो कि नैरेटर को एक्साइट कर देता है आसाम आने के बाद। सबसे, सबसे ज़्यादा जो एक्साइटिंग चीज़ था जब वो आसाम आए, काजीरंगा विजिट किया, काजीरंगा जो रिजर्व है, तो उन्होंने, उनके पास बहुत सारे जॉय, जॉयफुलस जो है ना वो मेमोरीज थे काजीरंगा ऑफ आसाम में। He had manage to see dozens of rhinos, उनको बहुत सारे राइनोस देखने को मिला और जिनमें से कुछ जो है ना बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे थे और उन लोगों ने इग्नोर किया उन सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, how does the writer express his belongingness toward Assam rather than India? तो इसके आंसर जो ना मैंने ऊपर जैसे आप लोगों को बताया था वैसे ही कि राइटर ये लिखते हैं कि वो इंडिया में ऑलमोस्ट 30 ईयर से है, वो इंडिया को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और इंडिया को एक घर जैसा मानते हैं। He regards, sorry, he regrets that he does not know about much, यानी कि वो ये कहते हैं कि 30 साल से तो वो तो रह रहे हैं इंडिया में, लेकिन इंडिया के बारे में बहुत कम जानते हैं, जबकि दूसरे हाथ में आसाम में वो सिर्फ 4 महीने से हैं, लेकिन वो आसाम के बारे में सब कुछ जानते हैं। Why did the writer actually come to India, sorry come to Assam? तो राइटर एक्चुअली आसाम क्यों आते हैं? तो राइटर जो एक्चुअली आसाम आने का उनका रीज़न था वो है to study the art of hilly people. वो हिली पीपल के आर्ट को पढ़ना चाहते थे, समझना चाहते थे। This hilly people have real treasure of art, इनके पास जो है ना रियल आर्ट है एक तरीके से, और यही इनके लिए खजाना है। Great treasures of folk tales, myths in the hilly areas, यानी कि उनके जो विरासत है, उनके जो कहानियाँ हैं, उनके जो हिस्टोरिकल आइडियाज़ है, वो सब जो है इनके लिए एक बहुत बड़ा खजाने के जैसा है। What according to the writer are the various forms of art, उनके हिसाब से वेरियस फॉर्म्स ऑफ आर्ट क्या है? तो अकॉर्डिंग टू राइटर आर्ट जो है ना is a big and large word which includes many things, जिसके अंदर जो है ना बहुत कुछ चीज़ें आ जाते हैं। Art has various forms, art के बहुत सारे फॉर्म्स हैं, जैसे कि आर्ट ऑफ वर्क हो गया, आर्ट ऑफ म्यूजिक हो गया, and plastic and graphic art हो गया। तो बहुत अलग अलग तरीके के आर्ट हैं, उसके बारे में नरेटर यहाँ पे बताते हैं। What are the various things, what are the things that attract the writers much? तो ऐसे कौन से कौन से चीज़ है जो कि राइटर को जो ना अट्रैक्ट करते हैं। तो राइटर जो है, the writer has been attract by the beauty of Assam. जो आसाम की खूबसूरती आप सबको पता होगा कि आसाम एक बहुत खूबसूरत जो है स्टेट है। He has been intoxicated with the delight of the natural beauty and the grace and the charm of the people of Assam. He is impressed by the human relation between the people of Assam. तो नरेटर जब यहाँ पे आए, आसाम में आए, तो यहाँ के, यहाँ के जो ह्यूमंस हैं उनके साथ जो उनका रिलेशन बना वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन था उनके लिए, बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव था।
He conf-, he confesses that he has never seen anywhere in the world such type of courtesy and friendliness among the ordinary people of Assam. तो नरेटर ये कहते हैं कि जिस तरीके से फ्रेंडलीनेस और जिस तरीके से व्यवहार आसाम के लोगों ने उनके साथ किया, दुनिया में उनको जो है ना ऐसा व्यवहार, ऐसा दोस्त, दोस्तानापन जो है ना वो कहीं पे नहीं मिला। What does the writer say about the art of Assam? Assam के आर्ट के बारे में राइटर क्या कहते हैं? तो writer says that the Assamese people have a real treasure of art, यानी कि आसामीज पीपल के पास जो ना वो रियल ट्रेजर ऑफ आर्ट है। It is matter of surprise that there is no proper museum in Guwahati और शिलोंग। लेकिन वो ये जान के भी आश्चर्य हो जाते हैं लेकिन कि आसाम में यानी कि गुवाहाटी और शिलोंग में ना कोई प्रॉपर म्यूजियम नहीं है जो इनके आर्ट को संभाल के रखा जा सके। It is shameful that more treasures of Assam tribes are preserve in Oxford और Cambridge rather than in Assam. वो ये कहते हैं कि वो ये देख के शर्मिंदा है कि आसाम के जितने भी ट्रेजर्स हैं वो आसाम से ज़्यादा वो ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज के यूनिवर्सिटीज़ में है, लेकिन वो सब सारी चीज़ आसाम में नहीं है। यानी कि वहाँ तो प्रिजर्व करके रखा गया है, लेकिन जहाँ के ये, अ, धरोहर है वो वहीं पे प्रिजर्व नहीं है। और फाइव टू सिक्स मार्क वाले क्वेश्चन में आप लोग को ये पढ़ना है, compare the contrast Vernier Alvin views regarding the visit of game sanctuary of Kenya and on the other hand Kaziranga. तो दोनों के बीच में डिफरेंस बिटवीन ज़रूर पढ़ना। ऊपर क्वेश्चंस में मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं, आप लोग को वही सारे आंसर्स को थोड़े से बड़ा करके यहाँ पे आप लोग को लिखना होगा, ठीक है। अगर इस वीडियो की पीडीएफ अगर आपको अच्छी लगी तो काइंडली डिस्क्रिप्शन में जाके छोटी सी पेमेंट करके आप ये पीडीएफ ले सकते हो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और नोट्स की। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।